Hello everyone, welcome to our YouTube channel Conceptual Study, strong your base to strong your future. आइए, हम लोगों ने शुरू करी हुई थी अपनी MCQs की सीरीज़, किसकी? रिसर्च की, है ना। तो रिसर्च की हम लोग रिवीजन बहुत अच्छे तरीके से कर चुके हैं। उसके बाद हमने फर्स्ट सीरीज़ जो थी, फर्स्ट टेस्ट इसका वो कर लिया था, और आज उसके बाद सेकंड भी कर लिया, और आज हम लोग क्या करने वाले हैं, थर्ड टेस्ट, ठीक है। तो जो नए जुड़े हैं मैं उन्हें बता दूं कि Telegram ग्रुप है हमारा एक, ठीक है, Conceptual Study के नेम से, यहाँ पे आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे सुबह एक आपको पीडीएफ मिलेगी जिसमें कुछ क्वेश्चंस होंगे, वो आपको क्वेश्चंस करने होंगे, और शाम को जब वीडियो आती है तो आप खुद को इवेल्युएट कर पाएंगे कि आपके क्वेश्चंस कितने सही हैं, आपके कौन से कॉन्सेप्ट में भी प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। तो आप जाके वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं, आपको इस तरह का सिंबल वहाँ देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बच्चे यही कर रहे हैं, अपने आप को इवेल्युएट करते हैं और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताते हैं, ठीक है। और आप भी बताइएगा कि कितने आपके क्वेश्चन सही हुए और कहाँ प्रॉब्लम आ रही है। अगर किस, किसी क्वेश्चन में क्वेरी है तो आप बेझिझक पूछ सकते हैं मुझसे, ठीक है। चलिए आज थर्ड टेस्ट है, शुरुआत करते हैं। शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि जो भी कोई नई वीडियो आएगी कोई भी तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए और आपकी तैयारी और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से हो पाए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए आज फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन बोले तो फर्स्ट क्वेश्चन आज का, ठीक है, इस टेस्ट सीरीज का फिफ्टी फर्स्ट, फर्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है। <clears throat> क्या कहता है, the purpose of review of literature. Review of literature, आपको अगर ध्यान हो तो हमने प्रोसेस किया था रिसर्च का, और रिसर्च के प्रोसेस में हमने फॉर्मुलेट करना था अपना क्या, प्रॉब्लम को। प्रॉब्लम को जब हमने आइडेंटिफाई किया उसके बाद हमने लिटरेचर रिव्यू उसको किया, लिटरेचर रिव्यू किया, मतलब कि हमने आर्टिकल्स पढ़े, रिसर्च पेपर्स पढ़े, वो सब कुछ पढ़ के उसके बाद हमने देखा कि पहले किन चीज़ों पे रिसर्च हो चुकी है और हमें एक बाउंड्री बनाने में हेल्प मिल, मिलती है। इनसे क्या बन-, मिलती है, हेल्प मिलती है बाउंड्रीज बनाने में। हमने पढ़ा था ना बाउंड्रीज बनाना। तो अगर अभी तक भी आपने नहीं देखी वो रिसर्च की जो Full Revision VIDEO थी वो जरूर देखिएगा। पीडीएफ भी उसकी आपको Telegram लिंक, लिंक पे फ्री में मिल जाएगी और बहुत समराइज्ड वे में और बहुत अच्छी पीडीएफ है और बहुत अच्छी एग्जाम्पल के साथ आपको वीडियो में समझाया भी गया है, ठीक है। तो जरूर देखिएगा वो। तो क्या कहते हैं यहाँ पे, फर्स्ट लिटरेचर भी हम क्या करते किस लिए हैं, ठीक है, इंक्लूड क्या क्या है, to understand the subject, subject background. अभी हम क्या जानना चाहते हैं कि सब्जेक्ट का बैकग्राउंड क्या है, बिल्कुल हाँ जी हम जानना चाहते हैं, ठीक है। फिर है टू फॉर्मुलेट रिसर्च क्वेश्चंस, बिल्कुल फॉर्मुलेट करने के लिए रिसर्च, रिसर्च क्वेश्चंस को, ठीक है, क्योंकि अगर आप लिटरेचर रिव्यू करेंगे उसके बाद आप बाउंड्री बनाएंगे तो आपको पता लग जाएगा कि हमारा एग्जैक्ट क्वेश्चन है क्या और उस क्वेश्चन पे आप फाइंडिंग निकाल सकते हैं, ठीक है। फिर to find out relevant methodology, बिल्कुल आप किस तरह की मेथडोलॉजी लगाएंगे, किस कौन सी उस पर रेलेवेंट रहेगी वो आप देखना चाहते हैं लिटरेचर रिव्यू करके। To debate the ethical aspect of research नहीं, आप डिबेट इस तरह की में नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं क्या, to carry out meta analysis of bibliography नहीं, ठीक है। To identify the data sources, बिल्कुल आप आइडेंटिफाई करेंगे कि आपका जो डाटा है उसके सोर्सेज क्या क्या होने वाले हैं और किस तरह का डाटा आपको रिक्वायरमेंट रहेगा आपकी रिसर्च में, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट मतलब A B C and F, बोल तो second option is a correct answer, ठीक है। चलिए next question, two different terms make an same experiment is called. देखिए बहुत अच्छा कंसेप्ट है, अगर आपने रिवीजन वीडियो देखी है और तो उसमें मैंने आपको ना एक रोज़ के एग्जांपल से समझाया था, ठीक है। तो जो रोज़ अपना फ्लावर होता है उसके हिसाब से मैंने आपको समझाया था और बहुत अच्छा एग्जाम्पल था, ठीक है। तो उसमें क्या था, मैंने आपको तीनों चीज़ करवाई थी और बहुत अच्छे अच्छे तरीके से करवाई थी। मैं ऊपर ऊपर से अभी थोड़ा सा और बता दूँ। इसमें कहता है टू डिफरेंट टीम्स, दो डिफरेंट टीम्स हैं, ठीक है, और वो क्या कर रहे हैं, सेम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, तो उसे क्या कहा जाता है, ठीक है। तो different team and same experiment अगर सेटअप करते हैं तो उसे हम कहते हैं रेप्लिकेबिलिटी, ठीक है। तो ये तीन वर्ड्स थे हमने जहां देखे थे। तो एक तो था रिपीटेबिलिटी, जब रिपीट, देखो रिपीट से हम याद कर सकते हैं जब सेम टीम हो और सेम ही एक्सपेरिमेंट करें, ठीक है। इसका एग्जाम्पल आप प्लीज़ वहां से देखिएगा, ठीक है, कि थोड़ा डिटेल में है, वहां पे मैंने अच्छे से करवा रखा है वो ज़्यादा, तो यहाँ मैं ऊपर ऊपर से बता दे रहा हूँ। रिप्रोड्यूस में क्या होता है, रिप्रोड्यूस उसको दोबारा से प्रोड्यूस करना, ठीक है। तो जब आपकी डिफरेंट टीम आ जाती है लेकिन सेम, सॉरी डिफरेंट टीम आ जाती है और सेम एक्सपेरिमेंट नहीं करती, मतलब डिफरेंट एक्सपेरिमेंट ही करती है। बोले तो यहाँ पे सेम टीम सेम एक्सपेरिमेंट, यहाँ पे डिफरेंट टीम डिफरेंट एक्सपेरिमेंट, और यहाँ पे डिफरेंट टीम सेम एक्सपेरिमेंट, ठीक है। तो रिपीट में सेम टीम सेम एक्सपेरिमेंट, ठीक है, रिप्रोड्यूस में different team different experiment, replicability में different team but same experiment setup होता है, ठीक है। तो यहाँ पे यही पूछ रहे हैं, two different teams make an same experiment is called replicability, ठीक है। C option is right. Next question, the multi stage cluster sampling is most helpful when. जो आपका मल्टी स्टेज क्लस्टर क्लस्टर होता है वो कैसे कैसे करते हैं, मैंने आपको उधर भी एग्जांपल दिया था। मान लो आप इंडिया इंडिया में से आपने किसी गांव तक पहुंचना है, तो अब यहाँ क्या करोगे, इंडिया के कुछ स्टेट्स में से मान लो आपने पांच स्टेट सेलेक्ट किए, फिर उसमें से कुछ 21 डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लिए, फिर उसके बाद दस गांव सेलेक्ट कर लिए, फिर दस गांव में से एक जो है वो मान के चलो कि छः अपने घर सेलेक्ट कर लिए, फिर उन छः घर में से कुछ ऐसा सेलेक्ट करना है कि जो उनमें से कितने बुजुर्ग हैं जिनको अभी कोरोना से सही हुए हैं, ठीक है। तो ये आपने देखना है। तो ये क्या, ये मल्टी स्टेज चलता आ रहा है। तो ये जो आपसे पूछ रहा है कि मल्टी स्टेज क्लस्टर सैम्पलिंग है वो मोस्ट हेल्पफुल कब होगी वो, ठीक है। तो मोस्ट हेल्पफुल वो जब कब होगी तो देखते हैं। पहला कहता है there is a wide geographical depression dispersion, बिल्कुल वाइड जियोग्राफिकल वाइड ही है, तो इंडिया का पूरा देखना है आपने, तो इंडिया से निकलते निकलते आप एक छोटे से घर में पहुंचे हो, है ना। फिर है The researcher has money and time constraints, बिल्कुल उसके पास पैसा अच्छा खासा है, बढ़िया ऐशो आराम में जी रहा है और वो कर सकता है इस तरह की रिसर्च, ठीक है। The researcher would use a probability, क्या कहता है, the researcher would use probability sample in order to generalise the result. बिल्कुल प्रोबेबिलिटी सैंपल लेके चल सकता है, रैंडमली उठा सकता है, उसमें अपनी जजमेंट नहीं लगाएगा, मतलब बायसनेस नहीं करेगा कोई भी, ठीक है। तो तीनों ऑप्शन सही हैं, तो अपना ऑप्शन जो है डी बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। In a research total population is small, देखिए एक हिंट यहाँ पे है, एक है आपकी पॉपुलेशन जो है वो टोटल पॉपुलेशन आपकी स्मॉल है। The easy method of sampling is to number each element using separate slips of paper for each element, ठीक है। तो आपने सेपरेट स्लिप बनाई, all the slips are put in a box, सारी स्लिप्स को बॉक्स, बॉक्स में डाल दिया। The researcher picks them out one by one without looking, without looking बोलते हो विदाउट बायसनेस उठाया, until the number of slip select, slips selected equal to the desired sample size, ठीक है। तब तक उठाता रहा जब तक उसका जो डिजायर्ड सैंपल साइज था वो उसके इक्वल नहीं आ गया, ठीक है। तो this technique can termed as, तो आप इस टेक्निक को आप क्या कहेंगे, तो इस टेक्निक को देखो, जब आप ये करते हो ना, बॉल एक बाउल है, उस बाउल में आप जो है वो, अ, कुछ, अ, अ, ये स्लिप्स जो है वो उठा के रख लेते हैं, ठीक है। तो जब स्लिप्स रखते हैं तो देखो सीधी सी बात, लॉटरी सिस्टम आपने देखा होगा कि लॉटरी इस तरह से उठाई जाती है, तो उसको हम फिश बाउल सैम्पलिंग मेथड भी कहते हैं, ठीक है। चलिए next, level of significance is also called, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चंस में से आता है, बहुत सिंपल क्वेश्चन, मगर बहुत बच्चे इसका आंसर गलत करके आते हैं, ठीक है। अगर आपको पता है तो सीधी सी बात देखो, टाइप थ्री एरर कुछ भी नहीं होता, ठीक है, और सैम्पलिंग एरर नहीं होगा। टाइप वन और टाइप टू में बच्चे कंफ्यूज होंगे, ठीक है। तो लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस को हम टाइप वन की एरर भी कहते हैं, ठीक है। तो टाइप वन की एरर भी हम इसे कहते हैं, टाइप वन की एरर लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, ठीक है। इसे हम अल्फा से डिनोट करते हैं, किससे करते हैं हम लोग, इसे अल्फा से डिनोट करते हैं। चलिए next question, A shift in response attitude in respondents between two points during the data collection is called. वो कहता है a shift in response attitudes, attitude in respondent between two points, two, दो पॉइंट के बीच में उसका है, ठीक है, एटीट्यूड है, तो उसके, उसको हम क्या कहेंगे, तो जब हम इस तरह की बात करते हैं वो होता है आपका रिग्रेशन इफेक्ट, ठीक है। तो रिग्रेशन में आप क्या करते हैं, मेंटेन करते हैं रिलेशनशिप बिटवीन टू पॉइंट्स या फिर टू थिंग्स में, ठीक है। देखो रिलेशन और एसोसिएशन में फर्क है, एसोसिएशन मेंटेन करते हैं आप कोरिलेशन में, रिलेशन मेंटेन करते हैं कोरिलेशन में तो करते करते हैं, लेकिन उसका जो मेजरिंग करते हैं ना, आप मेजर करते हो, ठीक है, वो आता है आपका रिग्रेशन में, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है, regression effect. Next question, in the research there are some pillar, pillars and these names are. अब क्या कह रहा है, कुछ पिलर्स हैं, हमारी जो रिसर्च है, रिसर्च ना कुछ पिलर्स पे टिकी हुई है, ठीक है। उन पिलर्स के नाम बताने मैंने आपको हिंट दे दिया, तो तीन तरह के पिलर्स हैं, अभी डिस्कस करके आए, ठीक है। तो रिपीटेबिलिटी, रिप्रोड्यूसिबिलिटी एंड रेप्लिकेबिलिटी, ये जो तीन पिलर्स हैं, इन तीन पिलर्स पे ही हमारी रिसर्च जो है वो डिपेंड रहती है, ठीक है। तो A B and C is the sorry right answer, third option.
ठीक है, चलिए 58th question, a researcher research and find out his null hypothesis is true. क्या कहते हैं, वो उसने रिसर्च करी और उसने देखा कि उसकी जो, अ, नल हाइपोथेसिस है वो ट्रू है, ठीक है, but due to some factor he has, he was not able to accept the null hypothesis. अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन घुमा के है थोड़ा सा, वैसे तो घुमा के नहीं है, सिंपल ही है। तो डायरेक्ट कहता है कि अगर आपके जो हाइपोथेसिस है वो, अ, रिजेक्ट, सॉरी, अ, ट्रू है, ट्रू है, मगर कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिनके कारण आपको उस, उस हाइपोथेसिस को या उस रिसर्च को जो है वो रिजेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह की एरर को आप क्या कहते हैं, ठीक है, तो इस तरह की एरर को हम लोग कहते हैं कि टाइप 1 की एरर। और टाइप 1 की एरर मैंने अभी आपको बताया कि लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस होती है और इस लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस को हम लोग अल्फा से डिनोट करते हैं। डन, क्लियर है। चलिए next question, in quasi experimental design. देखो क्वासी एक्सपेरिमेंटल डिजाइन, क्वासी बोले तो क्वासी होता है, है तो रियल, मगर मतलब रियल नहीं है लेकिन रियल के जैसा है, समझ रहे हैं, रियल नहीं है लेकिन रियल के जैसा है, तो क्वासी एक्सपेरिमेंटल, मैं रियल नहीं है, एक्सपेरिमेंटल तो है लेकिन पूरी तरीके से एक्सपेरिमेंटल नहीं है, ठीक है। तो is applied in situation where, तो इस, इस तरह की जो एक्सपेरिमेंटल आपका डिजाइन है वो किस तरह की, अ, सिचुएशंस में यूजफुल होता है या अप्लाइड होती है, ठीक है। तो the researcher has less control over the independent variable than in the classical design, बिल्कुल ठीक है। The classical design is much easier, बिल्कुल ठीक, ठीक है। दोनों आपस में ऐसे भी रिलेट कर रही है, तो आपका ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों ही सही है। तो option number C is a right answer, both A and B. चलिए next question, an experiment is conducted to know about the time taken by different employees who have slept four, uh, 2, 4, 6 and 8 hours respectively to complete a task. Here which of the following is independent variable. अब देखिए अब क्या, क्या कहता है कि उन्होंने क्या एक एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया जिसमें जानने, अ, जानना चाहा कि जो time taken by different employees, but different employees जो है वो सोते हैं कितने कितने, 2 घंटे, 4 घंटे, 6 घंटे और 8 घंटे रिस्पेक्टिवली, ठीक है, टू कंप्लीट एक टास्क। तो उस टास्क मतलब, अ, सा-, सा-, सोते हैं और, अ, मतलब 2, 4, 6 और 8 घंटे सोते हैं और एक टास्क को कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पूछ रहा है आपसे कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन सा है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल आपका कौन सा है। अब एक क्वेश्चन यहाँ पूछूँगा एक्सपेरिमेंट, अब यहाँ पे एक्सपेरिमेंट आया तो आप इंडिपेंडेंट में चेंज करते हैं, इंडिपेंडेंट में चेंज करके डिपेंडेंट में देखते हैं कि मेरा जो, अ, रिजल्ट आया है वो कैसा आया है, ठीक है। तो जो आपका स्लीपिंग आवर्स है वो यहाँ पे आपका क्या होगा, इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा, ठीक है। तो क्यों, क्योंकि आप इंडिपेंडेंट वेरिएबल को आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन आपको टास्क तो करना ही है। किसी की हिम्मत है भाई 2 घंटे सो रहा है, किसी की हिम्मत है वो 10 घंटे सो, 10 घंटे भी सो सकता है, तो ये बात होती है, ठीक है। तो स्लीपिंग आवर जो है वो सही है, ठीक है। तो स्लीपिंग आवर जो आपका वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और इस, इस स्लीपिंग आवर को में आप चेंज कर सकते हैं। मतलब अगर आप दो घंटे सो रहे हैं तो आप आठ घंटे सो के देख सकते हैं कि मेरी जो वर्क एफिशिएंसी है वो इंक्रीज हुई है या डिक्रीज हुई है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं। तो जो आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो कौन सा है, स्लीपिंग आवर्स है। चलिए next question, dash variables in an extra variable is an extra variable that you didn't account और कंसीडर फॉर योर रिसर्च, जिसे आप कंसीडर नहीं करते, जिसे आप अपने रिसर्च में नहीं लेके आते। These variables can ruin an experiment and give the useless results. तो ठीक है, इसका रुइन का, रुइन का मतलब होता है खत्म करना, कर देना, ठीक है। तो आपकी जो रिसर्च होती है उसको खत्म कर देती है, उसका विनाश कर देती है, ठीक है। तो इस तरह के जो वेरिएबल्स होते हैं वो कौन से होते हैं, तो इस तरह के आपके वेरिएबल्स होते हैं कन्फाउंडिंग वेरिएबल्स, ठीक है। एक होता है आपके एक्सट्रेनियस वेरिएबल जो इफेक्ट डालते हैं, लेकिन कन्फाउंडिंग वेरिएबल्स ऐसे वेरिएबल्स होते हैं जो एक्स्ट्रा वेरिएबल्स तो होते होते हैं मगर साथ साथ वो आपके रिसर्च को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है। तो एक्सट्रेनियस वेरिएबल तो पहुंचाते हैं लेकिन कंफाउंडिंग वेरिएबल सबसे ज़्यादा पहुंचाते हैं, एक्सट्रेनियस से भी पहुंचाते हैं, पार्ट इसी का है लेकिन ये सबसे ज़्यादा पहुंचाते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे कंफाउंडिंग ऑप्शन में नहीं होता तो आपका आंसर क्या होता, एक्सट्रेनियस वेरिएबल, ठीक है। चलिए next, CMS stands for dash and it is a, ठीक है। तो सी एम एस मैंने आपको अगर ध्यान हो तो मैंने आपको बिब्लियोग्राफी के लिए करवाया था, ठीक है, रिसर्च जो अपने वीडियो थी अपनी Full Revision वाली, ठीक है, तो उसमें आप जाके जरूर देखिएगा, इसमें तीनों थी ए पी ए वगैरह भी, ठीक है, तो मैंने करवाए थे अच्छे तरीके से यहाँ पे। तो देखिए सी एम एस क्या है, सी एम एस है शिकागो मैनुअल ऑफ स्टाइल, ठीक है, बिब्लियोग्राफी का फॉर्मेट है ये, ठीक है, it is a bibliography format. CMS क्या है, एक बिब्लियोग्राफी का फॉर्मेट है कि किस फॉर्मेट में आप, आपको बिब्लियोग्राफी को लिखना है, ठीक है। तो शिकागो मैनुअल ऑफ स्टाइल, इसका फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये याद करके जाना, ठीक है, तीनों की याद करके जाना, ठीक है। चलिए फिर कहता है Shodh Ganga and Shodh Gangotri are initiative of, तो किसकी इनिशिएटिव है, क्या एमएचआरडी की है, नीति आयोग की है, इन्फ्लिबनेट की है या माइक्रोसॉफ्ट की है, ठीक है। तो जो शोध गंगा और शोध गंगोत्री है वो इन्फ्लिबनेट सेंटर जो है वो बनाया गया है, ठीक है, और इनकी इन्हीं का इनिशिएटिव है, इन्हीं के थ्रू वो बनाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, इनके थ्रू शोध गंगा और शोध गंगोत्री में आ, मैंने बताया था वहाँ पे आपको कि जो रिव्यू लिटरेचर्स होते हैं या फिर अपनी जो थीसिस होती हैं वो PhD होल्डर्स को आज के टाइम पे इनकी साइट्स पे जो है वो सबमिट करवानी पड़ती है। तो ये दोनों के दोनों इनिशिएटिव्स को लेके आए हैं आपके रिसर्च पेपर्स के लिए और रिव्यूड सिनॉप्सिस के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, बहुत अच्छा क्वेश्चन कहता है statement first, action research is a cyclic in So far it is involve plan, act, observe and reflect cycle. बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, क्योंकि हमने कल भी पढ़ा था और मैंने आपको एक्शन रिसर्च बहुत अच्छे तरीके से करवाया था। एक्शन रिसर्च में सीधी सी बात एक साइक्लिक प्रोसेस है, क्योंकि उसमें आप पहले प्लान बनाते हैं, फिर एक्ट करते हैं, उसके बाद फिर आप क्या करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, और ऑब्जर्व करने के बाद आप देखते हैं, रिफ्लेक्ट करते हैं कि हमारा जो, अ, आंसर आया है या जो हमारी जो फाइंडिंग्स आई है वो किस हद तक सही है, और अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो हम इसे सही कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट क्या कहती है, the purpose of action research is to develop a theory to explain causal relationship. नहीं, आप वहां पे रिलेशनशिप मेंटेन नहीं करते हैं। ठीक है, तो आपका ऑप्शन जो अपने का सेकंड स्टेटमेंट है वो गलत है। तो आपकी statement first is correct and statement second is incorrect. Option third is right answer. चलिए next, a predatory journal is the one whose publisher is. Publisher कौन सा होता है, जो पब्लिश करता है फॉर फी विद सब स्टैंडर्ड और नो पीयर रिव्यूइंग। ठीक है, तो वहां पे फी के लिए, फी लेके जो है वो पब्लिशिंग करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्टेटमेंट फर्स्ट क्या कहता है, fundamental research is directed at exploring the applicability of truths and principles already established. तो फंडामेंटल प्रिंसिपल मैंने आपको बता दूं कि फंडामेंटल प्रिंसिपल को हम लोग प्योर, सॉरी, फंडामेंटल रिसर्च को हम लोग प्योर रिसर्च या फिर बेसिक रिसर्च भी कहते हैं। ठीक है, तो आपके जो फंड, ये फर्स्ट स्टेटमेंट है वो कह रही है गलत। ठीक है, तो कहता है fundamental research is directed at exploring the, explore करता है, पहली बात तो कह रहा है exploring the applicability of truth and principles, नहीं ऑलरेडी एग्जिस्ट, ऐसा, ऐसा नहीं करता वो। ठीक है, फिर ये तो होगी गलत। Second statement, action research aims at a ameliorating the ongoing conditions and practices. ठीक है, तो क्या है ये ऑनगोइंग, मैंने आपको बताया था कि करंट की सिचुएशन में जब चल रही है, ऑनगोइंग सिचुएशन चल रही है, या फिर इमीडिएट सिचुएशन, इमीडिएट कोई प्रॉब्लम आ जाए उसका सॉल्यूशन निकालने के लिए काम करते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन, अ, जो स्टेटमेंट फर्स्ट है वो आपकी रॉन्ग है और जो स्टेटमेंट सेकंड है वो गलत, अ, सही है। ठीक है, तो option number D, statement one is incorrect and but statement second is correct. चलिए next question, a researcher intends to find out the difference in motivational outlook of first degree levels level students in terms of the belongingness of rural urban areas and the educational status of parents. What will be the dependent variable in the study? अब इसमें आपको डिपेंडेंट वेरिएबल बताना है। अब डिपेंडेंट वेरिएबल कौन सा होगा? सीधी सी बात, जो चीज, जिस चीज पे हमें चेक करना है, है ना, तो जिस चीज पे हमें चेक करना है, अब यहाँ पे कहते हैं मोटिवेशनल आउटलुक है एक चीज तो, ठीक है, और उसके बाद कहते हैं level of students in terms of belongingness in the rural and urban. तो आपका जो डिपेंड, जो मोटिवेशनल आउटलुक है वो आपका डिपेंडेंट वेरिएबल होगा। ठीक है, D is the right answer. चलिए next, the researcher manipulates two or more independent variables. क्या करते हैं रिसर्चर मैनिपुलेट बोल तो चेंज करता है किस किस को, दो या दो से ज्यादा इंडिपेंडेंट वेरिएबल को। किसको? इंडिपेंडेंट वेरिएबल को, क्योंकि इंडिपेंडेंट वेरिएबल को ही चेंज करते हैं। Simultaneously To observe their effects on the dependent, बिल्कुल ठीक बात कह रहा है वेरिएबल्स पे। This design allows, allows for the testing of two और more hypothesis in a single project. This is called a as, क्या कर रहा है, मैनिपुलेट कर रहा है किसमें, इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स में, कितने, दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल्स में, ठीक है। अब उसको, उसका टेस्ट करके देखना है कि डिपेंडेंट में कितना चेंज आया। तो इस तरह की, अ, जो सिचुएशंस होते हैं, इस तरह की जो डिज़ाइन होते हैं, जो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं फैक्टर डिज़ाइन, ठीक है, फैक्टर डिज़ाइन। चलिए next, in conducting an empirical study a researcher employs a non parametric test. Non parametric test बोले तो जिसमें हम अजम्पशंस लेके नहीं चलते हैं, ठीक है। Test for data analysis and find the statistics arrived at is significant at zero point, uh, sorry, point zero five level, ठीक है। तो यहाँ पे सिग्निफिकेंट कह रहा है, सिग्निफिकेंट है, आपका जो स्टैट निकल के आ रहा है वो क्या है, सिग्निफिकेंट है। तो अब आप क्या करेंगे, कौन सा डिसीजन लेंगे, what the, what decision will be warrant thereafter, तो आप किस तरह का डिसीजन यहाँ पे लेंगे, ठीक है। तो कहता है रिजेक्टिंग द नल हाइपोथेसिस, बिल्कुल ठीक, क्योंकि आपका जो है, अ, आंसर वो सिग्निफिकेंट है, किस पे, अ, पॉइंट फाइव लेवल पे, ठीक है। तो सिग्निफिकेंट है तो आप इसको क्या करेंगे, नल, अ, हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर देंगे। और, और क्या करेंगे आप, अगर सीधी सी बात, अगर नल हाइपोथेसिस आपके रिजेक्ट हो रही है तो अल्टरनेट हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट भी तो करेंगे, तो अल्टरनेट हाइपोथेसिस को आप एक्सेप्ट भी कर लेंगे, ठीक है। तो ए एंड सी जो है आपका वो सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए fourth is the correct answer. Next, which of the following are statistical test. तो स्टैटिस्टिकल टेस्ट इसमें स्टैट टेस्ट जो है वो कौन से हैं, ठीक है, स्टैट्स के जो आपके टेस्ट हैं, अ, वो कौन कौन से हैं। तो देखिए, अ, टी टेस्ट है, ठीक है, टी टेस्ट हो गया, फिशर टेस्ट है, जेड टेस्ट है, काई स्क्वायर टेस्ट है। तो यहाँ पे चारों के चारों जो टेस्ट हैं वो चारों के चारों ही आपके स्टैटिस्टिकल टेस्ट, टेस्ट हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर क्या होगा, D. Next, research is answering the question such as. अब यहाँ पे जो रिसर्च है उसमें हम क्या, किन क्वेश्चंस का आंसर यहाँ पे फाइंड आउट करने की ट्राई करते हैं, किन क्वेश्चंस का आंसर यहाँ पे निकालने की ट्राई करते हैं, ठीक है। तो पहला जो ऑप्शन है वो क्या कहता है, what do I want to know, बिल्कुल ठीक, आप यही जानने की कोशिश करते हैं। फिर है how do I want to gain knowledge, बिल्कुल ठीक। Why do I want to know it, बिल्कुल ठीक। How I collect that data, नहीं, आप कलेक्ट डाटा का यहाँ पे कोई भी जिक्र नहीं करते, ठीक है। तो ए बी और सी जो है वो सही है। रिवीजन वीडियो आप जरूर देखिए प्लीज, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, क्योंकि उसमें ये सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे तरीके से करवाए हुए हैं, उनके कंसेप्ट है वहाँ मेनली, देखिए, ठीक है। तो वहाँ हर चीज बहुत बारीकी से, बहुत डिटेल में और अच्छे तरीके से समराइज्ड वे में कराई हुई है, तो प्लीज देखिएगा जरूर, ठीक है। और अभी तक भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, Telegram, अ, चैनल से हमारे जुड़ जाओ, ठीक है। और कमेंट करके जरूर बताना कितने आपके सही हो रहे हैं आंसर, ठीक है। चलिए next question, In which of the following there is a greater flexibility in both the method and process of research. तो आपको ग्रेटर फ्लेक्सिबिलिटी बतानी है इन सभी में से, ठीक है। तो आपकी ग्रेटर फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो एंथोग्राफी या फिर फिनोलो फिनोलोग्राफी होती है, इसमें होती है, ठीक है। तो ग्रेटर जो आपकी फ्लेक्सिबिलिटी इन दोनों मेथड्स में होती है, ठीक है। चलिए, research ethics do not include, इनमें से रिसर्च एथिक्स में कौन सी चीज इंक्लूड नहीं होती है? तो देखिए सीधी सी बात, जो चीज अच्छी है वो इंक्लूड होगी, ठीक है। तो सब कुछ इंक्लूड होगा, इसका मतलब ऑनेस्टी इंक्लूड होगी, आपकी सब्जेक्टिविटी इंक्लूड नहीं होगी, क्योंकि सब्जेक्टिविटी तो आपका बायसनेस हो गया ना, तो बायसनेस तो आप कर, वैसे भी नहीं करते। ऑब्जेक्टिविटी इंक्लूड होगी, इंटीग्रिटी इंक्लूड होगी, और ये तीनों अगर आपको याद हैं तो ये तीनों की तीनों रिसर्च की करेक्टरिस्टिक्स होती हैं, ऑब्जेक्टिविटी, ऑनेस्टी, इंटीग्रिटी, वैलिडिटी, ये सारी की सारी, है ना, ध्यान है तो। चलिए, which of the following is the oldest archival source of data in India? तो ओल्डेस्ट, ये देखो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था, आई थिंक ये 2013 का क्वेश्चन था, मुझे जहां तक ध्यान आ रहा है, ठीक है। तो ये 2013 का क्वेश्चन है और ये पूछा हुआ है कि आपके पास सोर्स जो है डाटा को कलेक्ट करने का इंडिया में सबसे पुराना सोर्स कौन सा है, ठीक है। तो आपका जो सबसे पुराना सोर्स है इंडिया का वो है आपका कौन सा, नेशनल सैंपल सर्वे, ठीक है। नेशनल सैंपल सर्वे जो है वो ओल्डेस्ट सोर्स है डाटा को कलेक्ट करने का, ठीक है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, इस सीरीज का जो थर्ड टेस्ट है इसका लास्ट क्वेश्चन है आज। इसके बाद कल वाली जो लास्ट सीरीज है, जो लास्ट टेस्ट होगा इस सीरीज का, वो हम बहुत अच्छे तरीके से करने वाले हैं, क्योंकि उसमें मैंने कुछ नया डाला है और आप कुछ नया देखोगे इस बार, ठीक है, क्योंकि इस टेस्ट में इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो मैं थोड़ा थोड़ा उसमें चेंज किया है थोड़ा सा पैटर्न में, ठीक है। चलिए उसका कल देखेंगे आप, अभी आज देखते हैं। कहता there are many research approaches, बहुत सारे रिसर्च अप्रोचेस है, बिल्कुल ठीक है। Which of the following type of research is based on the pragmatic review of reality. Reality की बात कौन करता है आपका, रियलिटी की बात आपकी करता है कौन, क्वालिटेटिव रिसर्च, क्वालिटेटिव रिसर्च है ना। क्वांटिटेटिव आपको टर्म्स में गिन के बता देगा, लेकिन क्वालिटी की बात जब आप करते हैं तो वो रियलिटी की बात, मतलब जब रियलिटी में बात करते हैं तो क्वालिटेटिव रिसर्च उस तरह से आती है, ठीक है। तो बेस किस पे है, क्वालिटेटिव रिसर्च पे, ठीक है। तो आंसर क्या है इसका, बी, ठीक है। चलिए बताइएगा जरूर कितने आपके क्वेश्चन सही हुए हैं, और अच्छी लगी वीडियो तो प्लीज़ लाइक करके जाइएगा, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक करो, नो प्रॉब्लम, ठीक है। चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही, थैंक यू वेरी मच.